आप करके दिखाइए।
तो भैया टाटा ऐसी ब्रांड है जो खुद की गलतियों से सीखता है। यहाँ पर टाटा जो है 2019 में अपनी हैरियर को लॉन्च जब इन्होंने करा था तो काफ़ी ज़्यादा चीज़ें जो है मिस आउट करती थी उस टाइम पे। भले ही फीचर्स की बात कर लो, इन्होंने लैंड रोवर का प्लेटफॉर्म तो दे दिया, लेकिन इनको ये नहीं पता था यार कि यार इंडियंस जो हैं अपन वो फीचर्स के पीछे गाड़ी को खरीदते हैं, ना कि पेडिग्री लैंड रोवर की हो या किसी की भी हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। खैर भाई एनीवेज चलो ये सुनने में तो अच्छा लगता ही है, टाटा ने हमेशा से ध्यान दिया है सेफ्टी के अंदर अपनी, तो बिल्कुल यहाँ पर जो है थोड़ा सा एक एडवांटेज टाटा को हमेशा देखने को मिलती है अपने दिल से भी, वोकल फॉर लोकल वाली बात है। लेकिन भैया कहीं ना कहीं अगर गाड़ी लेने के बाद प्रॉब्लम्स आए छोटी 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 छोटी, वो अपना एक्सपीरियंस जो है ख़राब कर देती है। यहाँ पर जो है हैरियर के साथ भी काफ़ी प्रॉब्लम आई थी शुरू में, लेकिन अब धीरे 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 जो है काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट आ गया। और अब जो 2023 Facelifted वर्जन आया ना भाई साहब, देखो भाई जो लोग पहले से मेरे चैनल को फॉलो करते हैं वो लोग जानते होंगे कि मैं खुद भी एक सफारी ओन करता हूँ, 2022 मॉडल की सफारी अपने पास, उससे पहले भी सफारी डाइकॉर थी। तो भैया शुरू से टाटा चलाई और टाटा की जो जर्नी है ना ये मैंने देखी है भाई, इतना इंप्रूवमेंट टाटा ने यहाँ पर करा है जिसकी कोई हद नहीं है भाई साहब। आज जो है मैं आपको बताने वाला हूँ कि 2022 मॉडल से 2023 मॉडल के अंदर क्या-क्या बदलाव अपन को देखने को मिलने लगे हैं। तो भैया सबसे पहले अपडेट जो होना चाहिए था उसकी बात करते हैं, जो है अपनी चाबी। यहाँ पर चाबी के अंदर लॉक अनलॉक का फीचर देखने को मिल जाता है, फॉलो मी हेडलैम्प अपन को देखने को मिल जाता है और कनेक्टेड टेल लैंप अपन को देखने को मिलता है। देखो यहाँ पर आप देख पा रहे हो ग्लिच है हल्का सा, जैसे अपने डीआरएल पहले ऑन हो गई, जो कनेक्टेड टेल लैंप है वो थोड़ी सी बाद में ऑन हो रही है। ये गाड़ी के अंदर पीछे वाली टेल लाइट में भी और आगे वाली टेल लाइट में भी है भाई, तो ये थोड़ा बहुत ग्लिच जो है आ जाता है, पर वो हो सकता है शुरू शुरू के बैच की गाड़ियाँ। और ये जो चाबी अपन को देखने को मिलती है भाई, कम ऑन टाटा, इसको अब तो चेंज कर दो यार। तो ये चेंज होने लायक चाबी है बिल्कुल भाई, बहुत ओल्ड स्कूल लगने लग गई है अब। खैर एनीवेज चाबी को छोड़ते हैं और यहाँ पर कॉन्सेंट्रेट करते हैं अपन गाड़ी के फ्रंट लुक में। मतलब भाई साहब इतने प्यारे लुक अपन को देखने को मिलते हैं, इतना प्यारा काम टाटा ने करा है। जो फिट एंड फिनिश है वो भी काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव देखने को मिल रही है यहाँ पर। इनफैक्ट ये जो डी आर एल्स देखने को लग रहे हैं भाई, ये एकदम एकदम जो बोल्ड सा लुक नहीं होता वो यहाँ पर प्रोवाइड कराते हैं। बिल्कुल ऐसा लगता है कोई कॉन्सेप्ट मॉडल अपने सामने खड़ा हो। ये जो ग्रिल वगैरह देख पा रही हो, टाटा का लोगो हो गया, कैमरा हो गया, कैमरे की क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव करी है नो डाउट। यहाँ पर आपको फ्रंट पार्किंग सेंसर्स वगैरह सब देखने को मिलते हैं। एडैस गाड़ी के अंदर देखने को मिलने लग जाता है। एडैस भाई पहले वाले 2022 मॉडल के अंदर भी अपडेट कर दिया था, लेकिन अब जो है काफ़ी सारे फीचर्स एक्स्ट्रा इसके अंदर ऐड कर दिए। काफ़ी बढ़िया बढ़िया जो है अपन को जो है फीचर्स जैसे ब्लाइंड स्पॉट वगैरह क्रिएट हो जाता है उसके लिए भी, और मतलब ऐसे काफ़ी ज़्यादा फीचर्स जो है अपग्रेड हो चुके हैं। 17 जो है यहाँ पर फीचर्स एडैस के ऐड हुए हैं, जिसके अंदर काफ़ी सारी चीज़ें बता देता है। एक मेजर कमी मुझे यहाँ पर सफारी के अंदर लगा करती थी फ्रंट के अंदर, जैसे कि मैं आपको बताऊँ कि यहाँ पर क्या है गाड़ी के अंदर काफ़ी ज़्यादा ब्लाइंड स्पॉट क्रिएट हो जाता था, उसके लिए भी जो है कैमरा जो दिया है ना, तो सामने से कोई आएगा वैसे ही जो है गाड़ी का कैमरा ऑन हो जाएगा और डीआरएल भी ऑन हो जाएंगे। यहाँ पर लाइट जला के दिखाऊं तो ये भी एक मेजर कमी थी भाई, या इसकी जो हैरियर है अपनी, इसकी लाइट्स इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं थी, मतलब बढ़िया तो थी, एकदम बढ़िया उजाला वगैरह सब कर देती थी, पर एक लेवल पे नहीं जाती थी भाई, मतलब एकदम नीचे नीचे रहती थी, ऊपर की तरफ नहीं जाती थी। तो रात को अगर आपने रोड लाइट वगैरह नहीं है ना तो वहाँ पर बहुत दिक्कत आती थी। जो अब जो है एलईडी दे दी, इसके अंदर एलईडी, एलईडी प्रोजेक्टर जो देखने को मिलते हैं भाई, बहुत ज़्यादा देखने में बढ़िया लगते हैं।
हालांकि वही नेक्सॉन वाला सेटअप अपन को यहाँ पर देखने को मिल जाता है सेम। और उसी के साथ में भैया यहाँ पर एक मेजर बदलाव जो है गाड़ी की टायर प्रोफाइल के अंदर भी कर दिया है। देखो ये वाले जो टायर है ब्रिजस्टोन इकोपिया टायर है, ये जो टायर है अपनी सफारी के अंदर पहले आया करते थे। I am not talking about alloys guys, यहाँ सिर्फ टायर की बात कर रहा हूँ मैं। तो सेम टायर अपनी सफारी में आया करते थे सेम प्रोफाइल के साथ में, जो अब हैरियर के अंदर दे दिया और जो अपनी सफारी है उसके अंदर एक साइज़ और बढ़ा दिया, मतलब उन्नीस इंच इसमें अट्ठारह इंच के आपको इसमें देखने को मिलने लग जाते हैं अब टायर साइज, जो कि कंफर्टेबल है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है भाई। यहाँ पर ब्रिजस्टोन इकोपिया टायर है जो कि ग्यारह बारह हज़ार रुपये का एक टायर आता है, तो टायर भी ठीक अपन को देखने को मिलता है। हालांकि भाई यहाँ पर ये जो अलॉयज़ है ये अपन को ऑल ब्लैक के अंदर बहुत ही ज़्यादा देखने में बढ़िया लग रहा है और पूरा अपन को पूरे अलॉयज़ अपन को देखने को मिलता है। ये जो बीच में आप इंसर्ट्स देख पा रहे हो ना भाई, ये बीच बीच में प्लास्टिक भी है इसके अंदर, तो एक वो प्लास्टिक और वो अलॉय का मिक्सचर जो है अपन को सेमी अलॉयज़ वाला फील यहाँ पर दिया गया है, जिससे अपन को जो है डिज़ाइन एक अच्छी देखने को मिल जाए। पर I don't think so भाई कोई इतनी खास डिज़ाइन फिर भी मुझे लग रही है देखने में, सिंपल डिज़ाइन सीख हो जाती है भाई, और थोड़ा सा ईवी वगैरह के अंदर जो जैसी देखने को मिलती है ना वो वाला काम यहाँ पर लग रहा है। अलॉयज सफारी के काफ़ी बढ़िया है। यहाँ पर अपनी स्मार्ट सी हैरियर की ब्रांडिंग हो जाती है जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा सुंदर लगती है। ये अपने ओ आर वी एम हो जाते हैं, ओ आर वी एम के अंदर ही आपको थ्री सिक्सटी डिग्री कैमरा का भी जो है प्रोविजन देखने को मिल जाता है। जैसे आप लेफ्ट राइट टर्न करोगे तो वहाँ पर आपको जो है बता देगा कि यार पीछे आपकी कोई गाड़ी आ रही है, और इनफैक्ट इसके अंदर आपको ब्लाइंड स्पॉट डिटेक्शन का भी फीचर देखने को मिल जाता है, जो ओ आर वी एम में लाइट जल जाती है अपने। तो अच्छी चीज़ है भाई। यहाँ पर अगर बात कर ले तो एडास का जो है आपको कैमरा देखने को मिल जाता है। उसी के साथ में भैया यहाँ पर आप नियॉन ग्रीन ये जो कलर है ना भाई इसका, ये देखने में भले आपको फोटो वगैरह में अच्छा नहीं लग रहा पर वैसे ठीक कलर लगता है देखने में, बहुत मतलब ऐसे रणवीर सिंह टाइप के लोग जो है उनको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। बाकी भाई यहाँ पर रिक्वेस्ट सेंसर ऐड हो चुका है, पहले रिक्वेस्ट सेंसर यहाँ पर देखने को नहीं मिला करता था, तो अब ऐड हो चुका है। तो मतलब ये काफ़ी बढ़िया काम है, काफ़ी कन्वीनियंट फीचर हो जाता है, मतलब मैं आपको बताऊँ। बाकी इंटीरियर की बात कर ले तो भाई लैम्बोर्गिनी उरुस वाला टाइप जो है यहाँ पर देखने में लग रहा है। पर यार एक चीज़ बताता हूँ आपको, जो प्रीमियम कलर्स की जो बात अगर अपन कर लेना तो वो यूरस वगैरह में तो देखो जच जाते हैं वो लोग, वो जो गाड़ियाँ हैं वो अच्छी लगती है उन कलर्स वगैरह में, क्योंकि वो बहुत बढ़िया क्वालिटी ऑफर करते हैं। यहाँ पर टाटा के अंदर अगर पेंट क्वालिटी की बात करें ना तो देखो वो वाली क्वालिटी यहाँ पर अपन को ऑफर होती नहीं है। फिर ये कलर साल भर, डेढ़ साल बाद में, दो साल बाद में जो है रगड़ रगड़ के जो अपने धोने वाला आता है अपन भी धोते हैं, उससे अजीब से लगने लग जाते हैं। खैर यहाँ पर इंटीरियर की अगर अपन बात कर ले तो देखो नियॉन ग्रीन कलर के इंसर्ट्स अपन को मिलते हैं, ऑल ब्लैक अपन को गेट यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं, हैंडल अपना सिल्वर क्रोम के अंदर हो गया। यहाँ पर ये जो आप देख पा रहे हो चाबी, तो ये अपना पैसेंजर एयरबैग ऑफ करने के लिए जो है अपनी ये चाबी है, इसको घुमा दोगे तो ऑफ हो जाएगा। बाकी भाई डिटेल में बात करेंगे अंदर के बारे में, लेकिन उससे पहले जो है आपको पूरा एक बार माहौल दिखा दूँ गाड़ी का थ्री सिक्सटी डिग्री। तो यहाँ पर हैरियर लिखा हुआ अपन को देखने को नहीं मिलता, जो कि पहले देखने को मिला करता था। बाकी भाई जो कलर है अपना कलर थीम डुअल टोन के अंदर देखने को मिल रही है। यहाँ पर अपन शार्क फिन एंटीना वगैरह सब मिल रहा है। एक जो इसका ये जो वाइपर आप देख रहे हो ये अपना नेकेड इसके अंदर देखने को मिलता है। नेक्सॉन के अंदर भले आपको हिडन देखने को मिलने लग गया, इसके अंदर वही सेम है, और वॉशर वगैरह सब अपन को वही सेम वैसे के वैसे देखने को मिल जाते हैं भाई। यहाँ पर डिफॉगर वगैरह अपना वही है, हाई स्टॉप लैम्प वही है अपना। बाकी अगर बदलाव रियर के अंदर आया है तो अपना कई तो बम्पर के इंसर्ट्स में आया है, दूसरा बदलाव अपना आया है इलेक्ट्रिक टेल गेट। ये जो इलेक्ट्रिक टेल गेट अपन को देखने को मिलता है ना भाई साहब, इसको आप दो सेकंड दबा के रखोगे, दो या तीन सेकंड दबा के रखने से अपना टेल गेट जो है यहाँ पर ओपन हो जाता है। बट सफारी और हैरियर दोनों के अंदर पता नहीं क्या प्रॉब्लम थी भाई, कभी तो ये अच्छे तरीके से काम करता है, कभी ये काम नहीं करता। तो मतलब कई लोग बाग बोलेंगे बैटरी कम है, ऐसा कुछ है भाई, ऐसा कुछ भी नहीं है, कभी काम कर रहा है कभी नहीं कर रहा, तो वाली बात है। बाकी भाई जो जे बी एल के स्पीकर्स अपन को देखने को मिलते हैं, पहले भी देखने को मिलते थे, पर अब इसके अंदर भाई बहुत ही प्रीमियमनेस वाली चीज़ जो ऐड कर दी। यहाँ पर इसको अगर अपन आपको लिफ्ट करके दिखाऊं तो देखो यहाँ पर ये सिंपल सा ये देखने को मिल जाता है, पता नहीं इसका क्या यूज़ है, कोई एक्स्ट्रा स्पेस तो अपन को सामान वगैरह ऐसा कुछ रख नहीं सकते। खैर अपना यहाँ पर बूट लैंप हो गया, यूरिया वगैरह डालना हो तो भी आप पीछे से डाल सकते हो। बाकी भैया इसको एक बार कर लेते हैं बंद, तो इलेक्ट्रिक बूट। और इसके अंदर एक कमाल की चीज़ आपको और बताता हूँ, इसका बूट आप एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, भाई आप इस बूट को पाँच जगह से खोल सकते हो। एक तो अपना हो गया यहाँ पर बूट से ही, दूसरा अपना यहाँ पर ये जो है ना अपना नीचे की तरफ जो स्टेपनी दे रखी है उसके पास में सेंसर है, तो जैसे आप अपना पैर नीचे लेके जाओगे ना वो ओपन हो जाएगा। दूसरा भैया अपने डैशबोर्ड के ऊपर वो सेंसिटिव बटन तो दे रखा है, उससे आप एक क्लिक के अंदर खोल भी सकते हो, बंद भी कर सकते हो, वो सारी चीज़ें हैं। बाकी भाई इसके सिक्वेंशियल इंडिकेटर्स इतने ज़्यादा देखने में प्यारे लगते हैं। और ये जो मतलब आप जो डीआरएल देख पा रहे हो भाई, कनेक्टेड टेल लैंप वाली, बहुत ही प्यारी लग रही है भाई देखने में। इनफैक्ट ये जो है लुक इतना प्यारा देता है ना रात को। और यहाँ पर मतलब अगर आप इसको बंद भी करोगे ना तो बहुत स्पेशल तरीके से भाई ये बंद होगी। बाकी भाई यहाँ पर जो अटेंशन टू डिटेल अपन को देखने को मिलती है, जो डॉट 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 काफ़ी ज़्यादा देखने में बढ़िया लगती है। यहाँ पर आपको जो फॉग लैंप और अपना रिवर्स लैंप के जो है लाइट्स देखने को मिल जाती है। बाकी उसी के साथ भाई ये अपना जो नीचे की तरफ अपना डिज़ाइन एलिमेंट दे रखा है, तो उसमें भी थोड़े बहुत जो है डिज़ाइन थ्री डी एलिमेंट्स यहाँ पर टाटा ने दिए हैं। हैरियर की आपको बैजिंग मिल जाती है, तो वो सारी चीज़ें गाड़ी को बहुत ही ज़्यादा देखने में प्रीमियम बना देती है। यहाँ पर अपना 50 लीटर का फ्यूल टैंक हो गया, तो फ्यूल डीजल आप यहाँ से भरवा सकते हो। बाकी चलते हैं गाड़ी के अंदर और अंदर से बताते हैं। रिक्वेस्ट सेंसर से पहले कर लेते हैं अनलॉक। उसी के बाद में भाई साहब अंदर जाते ही जो प्रीमियम फील आने वाला है ना, कसम से भाई बहुत ही प्यारा देखने में लगने वाला है। यहाँ पर आपको जो है अपना लेदर फिनिश देखने को मिल जाता है, सॉफ्ट टच देखने को मिल जाता है, बाकी ओवरऑल आपको प्लास्टिक देखने को मिलता है। यहाँ पर ये जो अपना जो है इलेक्ट्रिक सीट्स का फंक्शन देखने को मिल जाता है आपको, मेमोरी सीट फंक्शन और अपना जो है वेंटिलेटेड शीट का सीट का फंक्शन देखने को, भाई सीट क्या होता है, सीट का फंक्शन देखने को मिल जाता है। एनीवेज यहाँ पर जो है आपको इधर भी लेदर और सॉफ्ट टच का इस्तेमाल देखने को मिल जाएगा।
और भाई साहब हाय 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 जो फील है गाड़ी का, मतलब अगर मैं आपको बताऊं प्रीमियमनेस के मामले में, अगर मैं आपको थोड़ा सा बताऊं ना, तो देखो डेफिनेटली गाड़ी बहुत ज़्यादा देखने में प्रीमियम लग रही है, बहुत ही ज़्यादा मतलब इंसर्ट्स वगैरह जो है गाड़ी के देखने में बढ़िया लग रहे हैं। जिन लोगों को डार्क थीम वगैरह पसंद है उनको ये गाड़ी बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है, और जिन लोगों को थोड़ा सा मतलब रिचनेस पसंद है, लाइट इंटीरियर पसंद है, उनके लिए फिर बनी है भाई वो सफारी, फिर वो सफारी लो। ठीक है, आपको एक चीज़ बताता हूँ, सेंसिबल प्रोडक्ट की अगर अपन बात कर लेना, भैया रुक जा, ठीक है, अरे भाई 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 मेरे देवता एसी महाराज रुको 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 महाराज रुको, इसको ऑफ कर दिया अपन ने, ठीक है। हाँ यार इसके अंदर क्या है ना, एक डेडिकेटेड ऑफ करने का बटन नहीं है जो कि होना चाहिए था यार। अब इसको यहाँ से दबाते रहो दबाते रहो दबाते रहो, तब जाके देखो, जैसे अभी मैंने इसको सेवन पे कर दिया पूरा, जैसे मान लो एसी अभी सेवन पे चल रहा है, अभी सेवन पे चल रहा है। अब मुझे इसको ऑफ करना हो तो मैं ऑफ कैसे करूँगा? अब ये देखो जैसी दीदी आई वैसे ही ऑन हो गया पार्किंग सेंसर, अपने आप अपने आप ये आवाज़ करने लग गया। अब मुझे इसको ऑफ करना है तो कैसे करूँ? तो यहाँ पर इसको मुझे ऐसे दबा के करना पड़ेगा, और इसमें भी इसका रिस्पॉन्स देखो, इसका रिस्पॉन्स ऐसा है। फिर इसको वापस एक बार और कर देंगे।
जैसा कि मेरी पुरानी सफारी के अंदर है, एग्जिस्टिंग सफारी के अंदर 2022 वाले मॉडल के अंदर है कि आपने सिर्फ एक क्लिक दबाया ऑफ वाले बटन को और पूरा एसी कोई सी भी ब्लोइंग स्पीड पे हो, कोई सी भी फ़ैन स्पीड पे हो, एसी पूरा बंद हो जाता है। इसके अंदर पहले आपको सेवन हो, सिक्स हो, फाइव हो, कोई सी भी फ़ैन स्पीड हो, पहले आपको करनी पड़ती है वन और फिर दो तीन सेकंड तक ऑफ का बटन दबा के रखना पड़ता है, तब जाके आपका एसी बंद होगा भाई, जो कि बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग होता है और ड्राइवर का ध्यान भटका देते हैं ड्राइविंग से। तो भैया एक तो डेडिकेटेड बटन होना ही चाहिए यहाँ पर।
क्या यहाँ पर जो इंटीरियर देखने में काफ़ी ज़्यादा प्यारे लग रहे हैं, ये जो आपको इंटीरियर का ये जो नियॉन ग्रीन कलर देखने में लग रहा है, ये भी काफ़ी भाई चटकीला एकदम बढ़िया सा देखने को मिल जाता है। जिनको चटकीले कलर कलर बहुत ज़्यादा पसंद है उनको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। यहाँ पर ये एम्बियंट लाइट जो आपको देखने को मिलती है बहुत ही स्मार्टली इंटीग्रेटेड अपन को देखने को मिल जाती है। वेल ये जो अपना यहाँ पर लेदर फिनिश है ये ज़्यादा देखने में काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लग रहा है। ये ऊपर का पार्ट जो है सॉफ्ट टच ये देखने में काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लग रहा है। यहाँ पर जे का आपको जो है साउंड सिस्टम पहले भी देखने को मिलता था, आप बोलोगे इसमें नया क्या है? भाई इसमें नया ये है कि इसके अंदर और ज़्यादा कोई सराउंड सिस्टम वगैरह इंक्रीज वगैरह कर दिया, तो उसके अंदर टाटा का कहना है कि साउंड सिस्टम काफ़ी ज़्यादा और ज़्यादा बढ़िया हो गया। वेल ये डिस्प्ले अपन ने देखी थी भाई नेक्सॉन के अंदर, वही सेम डिस्प्ले अपन को यहाँ पर देखने को मिल रही है। और tyre information, power, torque, G force meter सब कुछ आपको इसके अंदर देखने को मिलने लग गया। इसके अंदर आप जो है चाहो तो इसके अंदर ये भी नेविगेशन वगैरह सब देखने को मिलता है, या फिर आप अपने जो है मोड्स वगैरह सेलेक्ट कर सकते हो कि भैया आपको कैसा क्या मीटर का डायल वगैरह रखना है, डिजिटल रखना है, कैसा रखना है, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिलती है। इधर आपको पूरा डिजिटल जो है सेटअप देखने को मिल जाता है कमांड्स के लिए भी, और अपना ये जो कहते हैं ना इसको एसी के कंट्रोल्स, ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल, उसके लिए भी डुअल जोन क्लाइमेट कंट्रोल आपको गाड़ी के अंदर देखने को मिलता है।
सेम यही चीज़ मेरे साथ सफारी में हुई थी, जहाँ पर उसका टेल गेट जो है हैंग हो गया था, मतलब वो रिक्वेस्ट सेंसर वगैरह किसी से भी काम नहीं कर रहा था और लोग बाग कमेंट कर रहे हैं भाई उसके अंदर की गाड़ी की बैटरी वीक है। तो भाई बैटरी तो इसकी भी वीक नहीं है, अभी इसका भी काम करने लग जाएगा, बट थिंग इज़ यहाँ पर लैग आ जाता है भाई, पता नहीं क्यों एक दो सेकंड का लैग बीच में यहाँ पर आने लग जाता है और फिर भैया लैग आने के बाद चार पाँच सेकंड बाद वो अपने आप ही सही हो जाती है। तो मतलब ऐसी कोई चीज़ नहीं है कि जो खराब ही हो गई एकदम कंपनी ले जानी पड़ेगी। पर इन गाड़ियों की जो इलेक्ट्रॉनिक्स है ना, पता नहीं क्यों भाई एकदम ऑड से काम करते हैं।
जैसे बूट का बटन दबाया, अब जाके बूट काम करा है और इलेक्ट्रिक बूट यहाँ पर ओपन हो गया। लेकिन भाई कितना डेंजरस फीचर भी हो सकता है साथ के साथ कि जैसे अगर बूट ओपन किसी बच्चे ने कर दिया बाई चांस गलती से ही, तो ये तो बूट ऐसे ही ओपन हो जाएगा अपना, मतलब चलती गाड़ी में तो नहीं, ऑब्वियसली खड़ी गाड़ी के अंदर, तो ये थोड़ा सा खतरनाक चीज़ है। इस बूट के बटन को यहाँ पर नहीं होना चाहिए था। वेल एनीवेज यहाँ पर 360 डिग्री बटन वगैरह सब आपको देखने को मिलता है, सिंक एसी वगैरह सब आप कर सकते हो यहाँ से। यहाँ पर आपको जो है मोड्स देखने को मिलने लग गए, जैसे कि अपना यहाँ पर जो है वेट मोड, अपना रफ मोड और अपना जो है ये नॉर्मल वाला जो मोड आता है इसका, वो आपको देखने को मिल जाता है। और ये जो डायल है देखने में बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम लग रहा है भाई। अपने को यहाँ पर वायरलेस चार्जर देखने को मिलने लग गया, इकोनॉमी मोड और अपना स्पोर्ट मोड और ये अपना जो है हिल डिसेंट कंट्रोल, वो अपन को यहाँ पर देखने को मिलने लग गया। वेल यहाँ पर जो है hill descent control speed set to eight kilometre hour, मतलब आठ की स्पीड से ज़्यादा नहीं जाएगी अगर ये ढलान पे होगी तो, वो भी आप सेट कर सकते हो इसके अंदर। तो ये काफ़ी सारे बढ़िया बढ़िया फीचर्स अपन को देखने को मिल जाते हैं, बस ये टाइम पे जो है काम कर ले अपना। एनीवेज यहाँ पर जो है आपको लैंड रोवर के अंदर आपने जो गियर बॉक्स देखा है वो सेम आपको ये सिर्फ जो गियर बॉक्स देखने को तो Hyundai का ही मिलता है, लेकिन ये जो ऊपर का ये जो आप देख पा रहे हो ना गियर चेंजर या गियर लीवर जिसको बोलते हैं, वो अपन को लैंड रोवर का देखने को मिल जाता है। लगभग लैंड रोवर का तो नहीं बोल सकते, लेकिन हाँ लैंड रोवर के जैसा आप देखने को मिल जाता है, क्योंकि क्वालिटी में काफ़ी ज़्यादा फर्क है दोनों की। यहाँ पर electric parking brake, auto hold अपन को देखने को मिल जाता है। इधर हो गया भैया अपना ग्लोव बॉक्स, और ग्लोव बॉक्स होने के साथ साथ आपको बारह वोल्ट का सॉकेट, यहाँ पर आपको सी टाइप चार्जिंग पोर्ट, एक यूएसबी पोर्ट और अपना जो है यहाँ पर एक फ्रीज टाइप का मतलब एसी का ही ब्लोअर का इसके अंदर प्रोविजन दे रखा है, जिससे अपनी कोई भी सामान रखो आइसक्रीम वगैरह तो वो ठंडी रहे। यहाँ पर मतलब ऑल ओवर एक बार गाड़ी का लुक दिखा दूँ ना भाई, तो डार्क इंटीरियर पूरा इतना ज़्यादा सेक्सी लगता है ना भाई इस गाड़ी के अंदर, बहुत ही अपर सेगमेंट की गाड़ी लगती है भाई, सच बता रहा हूँ। खैर यहाँ पर जो ग्लोव बॉक्स है वही साइज आपको देखने को मिल जाती है, लाइट के साथ आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर ये जो अपना सीट है ये भी इलेक्ट्रिक एडजस्टेड आपको देखने को मिलती है भाई, मतलब इलेक्ट्रिक आप इसको एडजस्ट कर सकते हो, ऐसा नहीं है कि सिर्फ ड्राइवर साइड है आपको इलेक्ट्रिक सीट का प्रोविजन देखने को मिलता है, पैसेंजर साइड भी आपको जो है इलेक्ट्रिक सीट का प्रोविजन देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर जो सनरूफ के कंट्रोल्स थे ना भैया वो पहले से चेंज हो चुके हैं, क्योंकि यहाँ पर एसओएस का बटन ऐड हो चुका है और एक अपना इमरजेंसी कॉलिंग का जो बटन है वो यहाँ पर ऐड हो चुका है। बाकी ये वाली बात है, यहाँ पर आपको पूरा ब्लैक पार्ट देखने को मिल जाता है। सनरूफ अगर आपको खोलना हो तो उसके लिए आपको ऐसे खोलना पड़ेगा। और देखो सनरूफ के अंदर भी आपको जो है यहाँ पर लाइट्स देखने को मिल जाती है, जो एक कमाल की चीज़ हो जाती है। अब इसको रोकूँ तो रुक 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 ही नहीं रहा भाई। अब जैसे सनरूफ खोलना हो अपन को सिर्फ इतना सा खोलो, लेकिन फिर अगर आपको बंद करना हो तो ये बंद नहीं होगा, फिर ये पूरा खुल के ही बंद होता है भाई। तो एक ये वाली चीज़ है, पहले वाली सफारी में रुक जाता था, कोई नो डाउट, कोई दिक्कत वाली बात नहीं थी। और दो मोड आते हैं इसके अंदर, एक सनरूफ खोलने के लिए और एक अपना पैनोरामिक ये जो कर्टन है ना ये खोलने के लिए। काफ़ी बढ़िया कर्टन की क्वालिटी अपन को देखने को मिलती है। इससे धूप वगैरह तो आने के कोई भी चांसेस नहीं है, क्योंकि बहुत ज़्यादा एक तरीके से थिक कर्टन यहाँ पर होता है जो अपनी बिल्कुल एकदम लाइट को जो है एकदम ब्लॉक कर देता है, कोई दिक्कत वाली बात उसमें नहीं है। बाकी अंदर से अगर अपन बात कर ले भाई, ये जैसे अगर अपन इसकी बात कर ले तो इसमें कोई भी लाइट वगैरह नहीं है। इधर की बात कर ले तो इसमें आपको लाइट वगैरह देखने को मिल जाती है, पर वही आपको एलईडी लाइट देखने को नहीं मिलती, नॉर्मल वाली लाइट देखने को मिलती है। यहाँ पर आपको एम्बिएंट लाइट का जो पोर्शन है इधर की तरफ भी देखने को मिल जाता है, ऊपर की तरफ, और यहाँ पर आगे की तरफ देखने को मिलता है। अब भैया कई लोग बाग इसको बोलेंगे कि भाई हम चौबीस लाख की गाड़ी लेंगे, फाइव सीटर होगी, उससे बढ़िया हम एक लाख रुपये मिला के अपनी सफारी क्यों नहीं ले ले। तो भाई डेफिनेटली सफारी आप ले सकते हो, सफारी भी अच्छा ऑप्शन है। बाकी भाई गाड़ी देखने में सच में पहले भी प्रीमियम थी और अब तो भाई भाई साहब मैं सच बता रहा हूँ, बजट में उरस की बात कर लेना तो वो वाला हिसाब यहाँ पर हो जाता है, मतलब लुक्स वगैरह के मामले में जो एक स्टांस वाली बात है ना उसके मामले में। बाकी तो देखो डेफिनेटली भाई उसकी क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, उसके अंदर फीचर्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, उसके अंदर पावर काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। रीबैज्ड ऑडी क्यूएट कोई नहीं बोलेगा। <laughs> एनीवेज, पर भाई यहाँ पर जो अगर बात करें ना मिडिल क्लास वाली उरस की फील, तो यहाँ पर आप ले सकते हो। ये जो डिस्प्ले अपन को यहाँ पर देखने को मिलती है ना भाई साहब, इतनी बड़ी सारी, इसके अंदर काफ़ी सारे फीचर्स अपन को देखने को मिल जाते हैं।
प्रॉपरली बिना किसी लैग के, बिना किसी डिफेक्ट के सब बढ़िया तरीके से काम करते हैं। स्क्रीन बहुत ही ज़्यादा स्मूथ है, गाड़ी का जो 360 डिग्री कैमरा है बहुत ज़्यादा स्मूथ है। इनफैक्ट आपको सारे फंक्शन इसमें देखने को मिलते हैं। इनफैक्ट जो सफारी वाली आती है भाई उसके अंदर तो रियर एसी का बटन भी इस स्क्रीन में डाल दिया कि भैया रियर एसी भी कंट्रोल कर सकते हो। तो अच्छी चीज़ है भाई, एम्बिएंट लाइट कंट्रोल करना हो, एलेक्सा वगैरह सारी चीज़ें आपको इस गाड़ी के अंदर देखने को मिल जाती है। व्हाट थ्री वर्ड्स मतलब इसका पर्सनल मैप वगैरह हो गया। पर कई फालतू किसी भी चीज़ें हैं भाई कि जैसे अगर आपको साउंड टेस्ट करना हो, वीडियो प्लेयर वगैरह कौन करता है इन गाड़ियों के अंदर।
बाकी अगर अपन स्टीयरिंग व्हील की बात कर ले तो लेदराइट पूरा स्टीयरिंग व्हील देखने को मिल जाता है। और काफ़ी बढ़िया स्टीयरिंग व्हील अपन को यहाँ पर देखने को मिलता है। अपन को यहाँ पर जो एडास के फीचर फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। इधर आपको पूरे ब्लूटूथ कंट्रोल के फीचर देखने को मिल जाते हैं। पूरा एक ग्लॉस में इंटीग्रेटेड टाटा का लोगो अपन को यहाँ पर देखने को मिल जाता है। एडास वगैरह भी आपको सब देखने को मिल जाता है। कोई भी गाड़ी वगैरह आपके आगे चल रही है उसके पीछे आप आराम से लगा के उसको सेट करके उस गाड़ी को असिस्ट कर सकते हो। तो वो वाली बात अपन को यहाँ पर देखने को मिल जाती है। तो भैया ये थी अपनी Tata harrier. और यहाँ पर अगर मैं आपको दिखाऊं गियर बॉक्स वगैरह के मामले में तो पी आर एन डी एस वही आपको देखने को मिल जाता है, हुंडई सोर्स्ड गियर बॉक्स है। इंजन की बात कर ले तो वही फिएट सोर्स्ड इंजन अपन को देखने को मिल जाता है, जो कि हैरियर कंपास, मतलब हैरियर तो बोल रहा हूँ, जो कि अपनी कंपास हेक्टर सबके अंदर देखने को मिल जाता है। जो अपनी हेक्टर है उसमें तो अभी भी ऑटोमेटिक देखने को मिलता है, इसके अंदर आपको ये वाला ऑटोमेटिक देखने को मिल जाता है, जो कि हुंडई सोर्स्ड है, जो कि रिलायबल भी आप कह सकते हो इसको। ये वाली बात है। बाकी चलते हैं पीछे वाली सीट में और वहाँ का माहौल एक बार आपको बता देता हूँ। वैसे बात कर ले रियर लुक की, तो यहाँ पर एक बहुत बड़ी कमी थी, मतलब जो सफारी और हैरियर के अंदर दोनों में मिस करते थे अपन, वो थे ये कर्टन्स। भाई हेक्सा के अंदर तो देखने को मिले करते थे, लेकिन जब हैरियर और सफारी आई थी तो वहाँ पर ये चीज़ मिस कर दी थी। तो अब आपको इसके अंदर भी देखने को मिलने लग गए हैं, जो कि काफ़ी बढ़िया क्वालिटी के साथ आपको जो ऑफर हो जाते हैं। जे की ब्रांडिंग यहाँ मिल जाती है। ओवरऑल अगर लुक वगैरह की बात करें तो सेम अपन को पूरा लुक यहाँ पर देखने को मिल जाता है, पुराने वाले गेट जैसा ही। पहले चलते हैं गाड़ी के अंदर, और अंदर आने के बाद में भाई साहब इस गाड़ी की सबसे बढ़िया चीज़ पता क्या लगती है? स्पेस। मतलब कमाल का स्पेस अपन को मिल जाता है भाई गाड़ी के अंदर। मतलब गाड़ी ब्लैक इंटीरियर होने के बावजूद भी इतना एरी कैबिन लग रहा है, क्योंकि सच में गाड़ी काफी ज्यादा बड़ी है और अपनी प्राइवेसी जो है आराम से मेंटेन कर लो। यहाँ पर आपको डेडिकेटेड एक लैंप दे रखा है, उस लैंप को जला लो। स्प्रिंग की आवाज आ रही है भाई। यहाँ पे बढ़िया जो है ओवरऑल लुक अपन को देखने को मिल जाता है। अपन अगर ऊपर की बात कर ले तो भाई बढ़िया सा पैनोरामिक व्यू आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर एक चीज बताता हूँ भाई, यहाँ पर ये जो है अपना ये एयरबैग वगैरह तो देखने को मिल जाते हैं, लेकिन ये जो आप हेडरेस्ट देख पा रहे हो, मतलब कितना कंफर्टेबल यहाँ पर जो है हेडरेस्ट अपन को देखने को मिल जाते हैं, जिसका फील ही भाई अलग है, नेक्स्ट लेवल फील अपन को यहाँ पर देखने को मिल जाता है। बाकी भाई कंफर्ट के मामले में गाड़ी बहुत ज़्यादा प्यारी पीछे से है, पीछे से बोल रहा हूँ, पीछे से है, क्योंकि मैं खुद एक सफारी ओनर हूँ, सेम सीट्स अपन को देखने को मिल जाती है, तो कहीं ना कहीं छोटी थोड़ी सी सीट्स इसकी है भाई। एक चीज़ बताता हूँ, जो लॉन्ग रूट पे आप जाओगे, जैसे मैं आपको बताऊँ, अब देखो यहाँ पर अगर अपन अंडर थाई सपोर्ट की बात करें तो भाई वो मिसिंग यहाँ पर लगता है। तो कहीं ना कहीं जैसे अगर आप लॉन्ग रूट पे जाओगे, अगर आप ढाई सौ तीन सौ किलोमीटर चलाते हो, तो कहीं ना कहीं आपके पैरों में नीचे की तरफ जो है आपको दर्द महसूस यहाँ पर होने लग जाता है। तो एक ये वाली थोड़ी बहुत ऐसी जो है कमी अपन को महसूस होती है, जो कि टाटा को यहाँ पे अंडर थाई सपोर्ट थोड़ा एक्सटेंड करके थोड़ा इसके अंदर कंफर्ट में भी जो है इन्हेंस करना चाहिए। बाकी फोन रखने की जगह हो गई, अपने नीचे यूएसबी पोर्ट हो गया, एक सी टाइप और एक अपना जो अपना आता है। बाकी ये जो है अपना एक एसी का वेंट्स यहाँ पर हो गए। तो एसी के वेंट्स भाई इतने ज़्यादा यूजफुल मुझे देखने में नहीं लगते, जो कि सेंटर के अंदर आते हैं या फिर ऊपर की तरफ जो आते हैं ना डेडिकेटेड, वो बढ़िया देखने में लगते हैं। ये थोड़ा बहुत कहीं ना कहीं जो है एक जो सफारी के अंदर मैंने देखा है मेरी वाली में,
जब तक गाड़ी ठंडी हो जब तक अपन को जो है गर्मी का एहसास दिलाती दिलाते हैं।
तो गाइस इसमें अपन को इलेक्ट्रिक बूट का फंक्शन देखने को मिलता है, जैसे कि आपको पता है, जैसे मैं अपना पैर नीचे लगाऊंगा तो ये अपना बूट ओपन कर लेगा। तो देखो मेरे हाथ में चाबी है, अभी मैं चाबी इधर ही रखता हूँ और अपना पैर भी नीचे इंसर्ट करता हूँ, देखना
अभी खुलता नहीं खुलता।
बिना हाथ लगाए मिड में आप करके दिखाइए।
A few moments later.
तो गाइस ज़रूर उस फीचर के अंदर कोई ना कोई जो है हमारे से गलती हुई होगी <laughs> या फिर टाटा से। एनीवेज यहाँ पर ये थी अपनी 2023 Tata harrier और फेसलिफ्ट वाला वर्जन, जहाँ पर मैंने आपको लगभग सारी चीज़ बता दी, जो जो मुझे यहाँ पर सुधार लगे, जो जो मुझे यहाँ पे कमियाँ लगी, सब चीज़ आपके सामने थी। रॉ वीडियो थी भाई, एकदम कोई दिक्कत वाली बात उसमें नहीं है, गाड़ी अच्छी है नो डाउट, अगर आप लेना चाहो तो ले सकते हो। इकतीस लाख रुपए का ऑन रोड ये जो है अपन को कॉस्ट करता है। बाकी इस वीडियो में इतना ही था, इस वीडियो में इतना ही था। मिलते हैं किसी ऐसी वीडियो में, जब तक अपना ध्यान रखिए, सुरक्षित चलिए, धन्यवाद।